हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आपका SSC bank class में स्वागत है। देखिए, हमारा जो चैनल है वो स्पेशल आपकी तैयारी के लिए बना रखा है। जिस भी वीडियो पे आपको टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, जिस भी सब्जेक्ट पे आपको वीडियो चाहिए, आप सभी बता सकते हैं। कोई भी एग्ज़ाम आपका आ रहा है और उस एग्ज़ाम से रिलेटेड आपको कुछ चाहिए, मतलब उस एग्ज़ाम से रिलेटेड आपको मॉक टेस्ट चाहिए या फिर कोई भी कंटेंट चाहिए, कुछ भी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई बैच वगैरह भी परचेज करना है तो भी आप सभी बता सकते हैं कि हमें स्पेशली इस सब्जेक्ट का बैच चाहिए, तो वो भी हम प्रोवाइड आपको करेंगे, ठीक है। तो मेन चीज़ तो ये है, आप सभी ध्यान रखें थोड़ा। अ, अभी जो एग्ज़ाम्स का समय आ रहा है, एग्ज़ाम कंपटीशन की इस दुनिया में एग्ज़ाम्स अभी बहुत सारे। आपका अभी जो पास में है वो जीडी का एग्ज़ाम है, उसके बाद में CHSL का एग्ज़ाम, उसके बाद में सीजीएल, फिर MTS, और उसके साथ साथ बैंकिंग के भी बहुत सारे एग्ज़ाम आपके साथ ही साथ होते रहेंगे। तो ये एक बेस्ट मौका है, ये एक सुनहरा अवसर है आप सभी के लिए, ताकि आप सभी अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करें। बहुत सारी पोस्ट निकलेंगी, बहुत सारी वैकेंसीज आएंगी और आपको सिर्फ एक वैकेंसी में अपना नाम पक्का करना है। एक मौका आपके लिए बहुत है अगर आप कर दोगे तो। किसी भी एक एग्ज़ाम के अंदर अगर आप लग जाते हो तो आपकी पूरी उम्र, पूरी उम्र के लिए आपको जो सुख सुविधाएं मिलेंगी वो एक अलग लेवल की होंगी, जिसे आप प्राइवेट सेक्टर में प्राप्त नहीं कर पाओगे, ठीक है। और जिन बच्चों की तैयारी थोड़ी कम है वो थोड़ा ज़्यादा फोकस करेंगे, ये नहीं सोचेंगे कि हमारी तैयारी कम है तो हमारा अब की बार नहीं होगा। होगा, पर उसी का होगा जो उतनी ही लगन से सिलेक्शन की ओर बढ़ेगा। ये एक दौड़ है स्पेशली, और आपको क्या करना है इस दौड़ के अंदर अपने अकॉर्डिंग, यानी अपनी तैयारी के अकॉर्डिंग आगे निकलना है। आगे कैसे निकलोगे? भेड़ चाल करके आगे नहीं निकल सकते। कैसे निकलोगे? आप निकलोगे अपने माइंड से, यानी आप कुछ चीज़ों को जैसे गैप करके, कुछ चीज़ों को स्किप करके, कुछ चीज़ों को परफेक्ट बना के आगे निकलोगे। हर चीज़, हर बंदा हर चीज़ नहीं कर सकता, ये आप सभी को भी पता है। और SSC बैंकिंग में वही बच्चे हैं जो पूरे फोकस के साथ तैयारी करेंगे और सिलेक्शन लेंगे। उनका मेन मकसद, मेन मोटिव यही है कि सिलेक्शन चाहिए अच्छी जगह पे। तो चलो उसी मकसद को आगे बढ़ाते हुए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हम आज जो टॉपिक करेंगे उसका नाम है वॉइस। ये एक इंग्लिश का बहुत अच्छा टॉपिक है और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। डेफिनेटली एग्जाम में अगर क्वेश्चंस आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो ही जाता है। पर आप ध्यान रखिए, यहाँ से जो क्वेश्चन है वो प्री एग्जाम के अंदर तो दो तीन क्वेश्चन तो आते ही हैं, पर मेंस एग्जाम के अंदर इसकी वेटेज बहुत ज़्यादा है। आपके बहुत सारे क्वेश्चंस मेन मेंस एग्जाम में मिलेंगे और अभी तो आपको पता है कि इंग्लिश कितना इंपॉर्टेंट हो गया है, उसी इंपॉर्टेंस के अकॉर्डिंग आपको इंग्लिश और भी ज़्यादा पढ़नी है। बस यहीं पे शुरुआत करते हैं चैप्टर की। चलो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। ये रहा आप सभी के सामने वॉइस। हम अपने नोट से ही करेंगे ताकि आप लोगों को समझने में बहुत ही आसानी हो। ठीक है, चलो स्टार्ट करो। देखो आपके पास स्टार्टिंग में है वॉइस। अब हमें स्टार्टिंग में ये समझना है कि वॉइस होता क्या है। सबसे ज़रूरी चीज़ तो यही है कि वॉइस होता क्या है। चलो देखो अभी अगर हम बात करें वॉइस की, तो वॉइस आपका दो टाइप का होता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो, एक तो active voice and second is passive voice. अब ये Active Passive क्या होते हैं? ये होते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। क्या होती है? ट्रांसफॉर्मेशन। यानी आप Active को Passive में चेंज कर सकते हो, Passive को Active में चेंज कर सकते हो। फर्क क्या पड़ेगा? फर्क क्या पड़ेगा? अब देखो, हमेशा ध्यान रखना कि जब भी आप चेंज करोगे तो चेंज इन स्ट्रक्चर होगा, नॉट इन मीनिंग। मीनिंग के अंदर चेंज नहीं होगा, सिर्फ स्ट्रक्चर के अंदर चेंज होगा। मतलब जो बात आप कहना चाहते हो वो सेम रहेगी, मीनिंग के अंदर भी कोई भी चेंज नहीं होगा। किसके अंदर चेंज होगा? स्ट्रक्चर के अंदर। ठीक है, अब देखो Active वॉइस में क्या होता है, डूअर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है काम से। डूअर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है काम से। जैसे आप सभी, आप सभी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो आपके काम से। फिलहाल आप सभी यही सोचते हो। घर वालों के लिए भी उनका बेटा काम कर रहा हो ना कर रहा हो, फिर भी बहुत अच्छा होता है, प्यारा होता है। तो वो क्या है, डूअर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है काम से। ठीक है, अगर हम बात करें Passive वॉइस के अंदर, Passive वॉइस के अंदर क्या होता है, work done is more important than the doer. यानी काम है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, करने वाला कौन है वो मैटर नहीं करता, उसकी कम इंपॉर्टेंस है। काम क्या है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आपका SSC के एग्ज़ाम हो रहे हैं, SSC के एग्ज़ाम होने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए ये मैटर नहीं करता कि कौन SSC के एग्ज़ाम करवा रहा है। हमारे लिए ये मैटर करता है कि एग्ज़ाम हो रहे हैं टाइम पे या नहीं हो रहे। तो Passive वॉइस। अब बात करते हैं उसके आगे, यहाँ पे डूअर है वो स्टार्टिंग में आता है, उसके बाद में बाकी का सेंटेंस आता है। डूअर स्टार्टिंग में आता है, उसके बाद में बाकी का सेंटेंस आता है, पर Passive वॉइस में डूअर लास्ट में, डूअर लास्ट में। और कई बार होता है कि डूअर आता ही नहीं, कई बार आता है कि डूअर का नाम लेना जरूरी ही नहीं होता, आता ही नहीं, ठीक है। अब आपसे कोई कह दे कि किसी को अरेस्ट कर लिया, किसी को अरेस्ट कर लिया, आप अपने आप समझ जाओगे कि अरेस्ट किसने किया है, पुलिस ने, क्योंकि अरेस्ट करने का काम किसका है, पुलिस का। यहाँ पे डूअर इम्पोर्टेंट नहीं था, काम इम्पोर्टेंट था कि अरेस्ट हो गया। कोई भी चोर है या फिर कोई भी आप मान सकते हो जो एक अपराधी है, उसको अरेस्ट कर लिया, तो काम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आगे बात करते हैं हम। अब थोड़ा सा टॉपिक को आप समझ ही गए होगे कि क्या-क्या बात ये कहना चाहता है और कैसे कैसे आगे फॉर्म होगा टॉपिक। तो चलो करते हैं उसके बाद में। जैसे आपके सामने है राम कोल्ड रीना, तो राम सब्जेक्ट है, कोल्ड रीना, रीना को बुलाया, ठीक है। अब ये क्या है, ये है आपका Active वॉइस। अगर इसे ही हम Passive वॉइस में चेंज करेंगे तो क्या होगा, रीना से काम स्टार्ट होगा। Passive वॉइस में करते हैं तो Ram was called by Reena, Ram called Reena. उसके बाद में अगर हम Passive में चेंज करेंगे तो Ram was called by Reena, ठीक है, Ram was called by Reena. अगर सेकंड हमारे पास Raj was seen, Raj was seen. अब इन सभी चीज़ों में हमें एक चीज़ दिखाई दे रही होगी, क्या वो चीज़ है Passive वॉइस के अंदर वर्ब की थर्ड फॉर्म, Passive वॉइस के अंदर वर्ब की थर्ड फॉर्म। आगे इस चीज़ को और भी ज़्यादा समझेंगे हम कैसे। राम वॉज सीन, ये भी Passive वॉइस है। They will inform you, they will inform you, ये Active voice. You will be informed, you will be, will be informed यानी Passive वॉइस। अब बात करते हैं असर्टिव। असर्टिव, असर्टिव एक सेंटेंस का टाइप है, जिसे भी नहीं पता वो ये बात जान ले। अब दो टाइप के सेंटेंस हैं, active voice, passive voice. Subject, helping verb, main verb, object. Subject के बाद में helping verb, main verb, object, जैसे कि एक नॉर्मल सेंटेंस के अंदर होता है। पर जब हम Passive वॉइस में कन्वर्ट करेंगे, चेंज करेंगे।